नमस्कार, मैं प्रिया द्विवेदी कानपुर, उत्तर प्रदेश से। Priya Dwivedi Music Classes में आप सभी का पुनः स्वागत है। मैं म्यूज़िक में UGC NET, TGT PGT, LT, KVS, NVS, Indian Army, railway, PhD entrance इत्यादि प्रतियोगी परीक्षाओं की ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही क्लासेस पढ़ाती हूँ। अगर आप मेरी क्लास को पढ़ना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर्स पर अपना नाम और अपना पता लिखकर भेजें, हम आपको डेमो क्लास के लिए लिंक भेजेंगे। हमारा नंबर है nine nine three six two double five seven four five. दूसरा नंबर है six three nine four one nine two four six four. आज का विषय है श्रुति स्वर विभाजन पार्ट टू। पार्ट टू किस लिए? क्योंकि मैंने पार्ट वन में पढ़ाया था कि प्राचीन काल में और मध्यकाल में श्रुति की क्या व्यवस्था थी, श्रुति किस श्रुति पर स्वर स्थापित किए गए थे। और आज हम बात करेंगे कि आधुनिक काल में श्रुति स्वर विभाजन का क्या है। ठीक, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज तो आज आइए आज हम अपने विषय पर बात करते हैं, श्रुति स्वर विभाजन आधुनिक काल के संदर्भ में। ठीक, अब हम अगर आधुनिक काल की बात करें तो मैंने पहले वीडियो में भी आपको ये बताया था कि पंडित भातखंडे जी ने श्रुतियाँ जो पहले अपनी अंतिम अंतिम श्रुति पर स्वर स्थापित होता था उसको उन्होंने बदलकर प्रथम श्रुति पर स्थापित कर दिया। तो अगर हम श्रुत्यांतर की बात करें तो वो उतना ही है, चार तीन दो, चार चार तीन दो, जो हमारा श्रुतियों का विभाजन था। इस पर एक श्लोक भी है, चतुष चतुष चतुश्चैव षडज मध्यम पंचमा द्वै द्वै निषाद गंधारो त्रिस ऋषभ धैवत। यानी कि हमारा जो मध्यम है, पंचम है, षडज है, वो चार चार श्रुतियों का है। निषाद और गंधार दो श्रुतियों का है, ऋषभ और धैवत तीन श्रुतियों का है। अगर स्वर विभाजन की हम बात करें तो चार तीन दो, चार चार तीन दो। अगर हम स्वरों को लिखें, सा रे ग म प ध नी। ठीक, अगर आधुनिक काल की हम बात करते हैं तो स्वर क्या है, अपनी पहली श्रुति पर स्थापित है। सा की बात करें तो सा हमारा चार श्रुतियों का है, यानी ये हुआ छंदोवती। लेकिन प्राचीन काल में क्या था? वो अपनी अंतिम श्रुति पर स्थित था, यानी हमारा जो पहले वाला सा था वो छंदोवती पर था, लेकिन भातखंडे जी ने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया। उन्होंने स्वरों को श्रुत, उस, उनकी पहली श्रुति पर स्थापित कर दिया। तो इस तरह हमारा सा आधुनिक काल में तीव्रा पे आ गया, तो हमारा सा आया तीव्रा श्रुति पर। नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं ऋषभ। ऋषभ कितनी श्रुतियों का है? तीन श्रुतियों का, यानी दयावती, रंजनी, रक्तिका। लेकिन यहाँ पर भी हमारा ऋषभ कहाँ आ गया? अपनी पहली श्रुति पर, यानी दयावती पर। ये आया हमारा ऋषभ। फिर हम बात करें गंधार की, तो गंधार कितनी श्रुतियों का है? दो श्रुतियों का है, तो रौद्री और क्रोधा। तो हमारा गंधार कहाँ गया अपनी पहली श्रुति पर? रौद्री पर। तो ये आया हमारा गंधार। ठीक, फिर हम बात करते हैं मध्यम। मध्यम हमारी कितनी श्रुतियों का है? चार श्रुतियों का है। तो वज्रिका, प्रसारिणी, प्रीति, मार्जनी, यानी यहाँ से यहाँ तक हुई चार श्रुतियाँ, और हमारा मध्यम कहाँ आया? वज्रिका पर। फिर पंचम, पंचम कितनी श्रुतियों का है? चार श्रुतियों का है, यानी क्षिति, रक्ता, संदीपिनी, आलापिनी। तो हमारा पंचम कहाँ आ गया? क्षिति पर। ठीक, फिर हम धैवत की बात करते हैं। धैवत तीन श्रुतियों का है। ठीक, तो मदंती, रोहिणी, रम्या। तो हमारी पहली कौन सी श्रुति हुई? मदंती। तो हमारा धैवत कहाँ आ गया? मदंती पर। फिर लास्ट हमारा निषाद कितनी श्रुतियों का है? दो श्रुतियों का है, तो उग्रा और क्षोभणी। तो हमारा निषाद कहाँ आया? उग्रा पर। इस प्रकार ये हमारी आधुनिक समय में जो श्रुति स्वर विभाजन है वो इस प्रकार है। फिर से एक बार देख लें, मैंने पहले भी कहा था कि प्राचीन काल और मध्यकाल में श्रुतियाँ जो स्वर जो थे वो श्रुति, वो अपनी अंतिम श्रुति पर स्थापित थे, और आधुनिक काल में क्या है, वो अपनी प्रथम श्रुति पर स्थापित है। तो मैं फिर से एक बार बता देती हूँ, तीव्रा, कुमुदती, मंदा, छंदोवती, यानी कि ये जो चार हैं ये हुई षडज की चार श्रुतियाँ हुई, और षडज कहाँ स्थापित है? अपनी पहली श्रुति पर, यानी नंबर एक तीव्रा पर आएगा षडज। ऐसे ही दयावती, रंजनी, रक्तिका, ये तीन है जो, ये तीन श्रुतियाँ हो गई हमारे ऋषभ की, लेकिन ऋषभ कहाँ है? पहली श्रुति पर, यानी ऋषभ कहाँ आया? दयावती पर। ठीक, फिर हम बात करते हैं गंधार की। तो गा, गा हमारा दो श्रुतियों का है, तो हमारा कहाँ आ गया? रौद्री और क्रोधा, ये हमारी गंधार की दो श्रुतियां हैं। तो गंधार कहाँ आ गया? अपनी पहली श्रुति पर, यानी रौद्रा पर। उसके पश्चात हम बात करते हैं मध्यम की। मध्यम हमारा फिर चार श्रुतियों का है, यानी वज्रिका, प्रसारिणी, प्रीति और मार्जिनी। यहाँ पर मध्यम कहाँ आया? अपनी पहली श्रुति पर, यानी इसकी पहले इसकी श्रुति हुई वज्रिका।
फिर हम बात करते हैं पंचम की। पंचम भी कितना है? हमारा चार श्रुतियों का है। क्षिति, रक्ता, संदीपनी, आलापिनी। तो पंचम कहाँ आएगा? उसकी पहली श्रुति पर, यानी चौदहवें नंबर क्षिति पर हमारा पंचम है। फिर हम बात करते हैं धैवत की। तो धैवत हमारा कितनी श्रुतियों का है? तीन श्रुतियों का है। तो ये भी अपनी पहली पर आएगा, यानी अट्ठारहवें नंबर पर मदंती पर। फिर निषाद। निषाद कितना है? हमारा दो श्रुतियों का है, उग्रा और क्षोभिणी। तो निषाद की पहली श्रुति क्या हो गई? इक्कीसवें नंबर पर उग्रा। इस प्रकार ये हमारी आधुनिक काल में श्रुति स्वर विभाजन की पद्धति है। I hope कि आप सबको समझ में आया हो।
मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब।
मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
मिलते हैं आपसे अगले पार्ट
मिलते हैं हम अगले वीडियो में नए विषय के साथ।
नए नए विषय
हम नए वीडियो पे बात करेंगे।
तब तक के लिए नमस्कार।
तब तक के लिए नमस्कार।